दोस्तों, कुवैत बहुत सारे इंडियंस को अपने देश से निकाल के कर रहे हैं डिपोर्ट और इसका असली कारण जानकर आप हैरान हो जाओगे। कहानी की शुरुआत तब हुई जब बीजेपी की नुपुर शर्मा ने प्रॉफिट मोहम्मद के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स कहे, जिससे नाराज़ होकर गल्फ कंट्रीज़ प्रोटेस्ट करने लगे। और इसी प्रोटेस्ट के सपोर्ट में कुवैत के इंडियन कम्युनिटी ने कुवैतियों का साथ देते हुए सड़क पे इंडिया के खिलाफ प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया। बट प्रॉब्लम ये हुआ कि कुवैत के लेबर लॉज के मुताबिक किसी भी बाहर के सिटीजन या इवन एक्सपर्ट्स को किसी भी चीज़ के लिए प्रोटेस्ट करना बिल्कुल मना है। और इसी बात से गुस्सा होकर वहाँ के गवर्नमेंट ने इन सारे प्रोटेस्टर्स को डिपोर्ट करना शुरू कर दिया है और इसलिए वो इंडियंस जो वहाँ सालों से काम कर रहे थे, वो रातों रात बेघर हो गए। और यही सच्चाई है इन जीसीसी कंट्रीज़ की। एक तरफ़ कुवैत में रहने वाले इंडियंस कमाते हैं कुवैती दिनार, जो है वर्ल्ड की।
अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन शैतानों की शैतानियत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन मॉब लिंचरों की मॉब लिंचिंग से, इन फेंकों की फेंकों से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को हर शर से, हर आबा से महफूज रखे, ख़ासकर इन दरिंदों की दरिंदगी से महफूज रखे। बहरकैफ आपने ये सुना, ये एक चट्टे का चैनल है, ये एक लिंडो है, ये एक आरएसएस का भगवा आतंकी है, ये एक मध्य प्रदेश का रहने वाला है, लेकिन यूट्यूब चैनल पे ऐसा मुसलमान बनकर काम करता उन्हें, यानी किसी को शक भी होने नहीं देता। लेकिन इसकी जनपद का अंडा, इसकी इसकी पिछवाड़ में प्याज काट दूँ, इसके बारे में सारे मालूमात मंगाया मैं, और इन्हें कहाँ पे रहता वो भी पता चला मेरे को, लेकिन उससे अपने को ताल्लुक़ नहीं है। अपना काम है, इसको अनफॉलो करो, अनसब्सक्राइब करो, इसको देखना बंद करो, क्योंकि ये आतंकी इतनी फेक न्यूज़ चला रहा है। आप लोगों को ये बता दूं, जो इसने जो बता रहा वीडियो में, वहाँ पे जो प्रोटेस्ट करे गैर कानूनी है कुवैत के अंदर। कुवैत हुकूमत पकड़ के मुसलमानों को भी भेज रही लिंडों के साथ साथ। ये एक फेक और गलत न्यूज़ है। 2020 में जब C double A N P R N R C के जब वो निकला तो ऐसे ही प्रोटेस्ट बहुत हुए थे, और वो टाइम पे एक कानून बन गया था, जो एरिए में प्रोटेस्ट करते आप, वो एरिए के मखफर से, मखफर यानी मखफर या वहाँ के महाफजा यानी गवर्नर ऑफिस, मखफर बोले तो पुलिस स्टेशन से परमिशन लेना बहुत ज़रूरी है। आप बगैर परमिशन लिए कि आप रोडों पर नहीं निकलते, वो तो हर जगह का कानून है। मामूली से हम बाजा बजा इतनी मार घप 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 बोल के, तो उसका भी परमिशन लेना है हमारे को, समझे ना।
तो हर जगह का रूल सही है ये, लेकिन ये आतंकी साला ये क्या बोल रहा, मुसलमान को किस तरीके से भेजा जा रहा, एक फेक न्यूज़ चला रहा। इन्हें खैर ये चट्टा है, संगी आतंकी है, भगवा आतंकी है, ये एक बहुत बड़ा लिंडू है, बहुत बड़ा चिट्टू है ये। बहरहाल आप लोगों को मैं रखा वो वीडियो इसलिए इसकी इसकी ताकि झूठ आप लोगों को बता दूं मैं, इसकी फेक न्यूज़ बताऊं। और उसकी फेक न्यूज़ के ऊपर हमारे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो यकीन कर कर मेरे को टेलीफोन भी करे, मैसेज भी करे। मैं तो जो है सो वो आप लोगों को एफआईआर भी मंगाया था, वो परमिशन का वो भी मंगाया था वो लोगों को, जिस तरीके से चाहे मखफर खैफान हो, चाहे मखफर लहमदी हो, चाहे मखफर फ़ाहिल हो, ये मखफर पुलिस स्टेशन को बोलते हैं भाई अरबी में। अरबी में जो पुलिस स्टेशन रहता है ना उधर मखाफर बोलते हैं, मखफर बोलते हैं। बहरीन में मरकज़ बोलते हैं, सऊदीया में मरकज़ बोलते हैं पुलिस स्टेशन को। तो ये कानून लागू हुआ था और अब वहाँ पे कानून सारे जीसीसी में, अब सिर्फ कुवैत में नहीं बल्कि सऊदीया में भी इतने प्रोटेस्ट हो रहे हैं, वीकली उधर हर हफ्ते में प्रोटेस्ट होता है। अगरचे यहाँ तक कि वहाँ के लोकल सरकार भी अगर से कुछ गलत कर रही है, वो लोगों को किसी से कोई ऑब्जेक्शन है तो बराबर वो लोग प्रोटेस्ट कर सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं। ये चीज़ का कानून बना दिया गया है उधर, लेकिन परमिशन लेना बहुत ज़रूरी रहता एरिए पीएस से, यानी जो मरकज़ बोलते हैं या मखफर बोलते हैं उससे लेना बहुत ज़रूरी है। या महाफजा, महाफजा उसको कहते हैं गवर्नर ऑफिस। मिसाल के तौर पे अब सबाहिया है, फ़ाहिल है, अहमदी है, मिन अब्दुल्ला है, ख़ियात बिन अब्दुल्ला है, ये मखाफिर के सारे पुलिस स्टेशनों का एक हेड ऑफिस होता, उसको बोलते हैं महाफजा। यानी उधर से भी आप परमिशन ले सकते। यानी ये इतनी फेक न्यूज़ चलाया और कोई मुसलमान को वहां से नहीं भेजा जा रहा। भेजा ज़रूर जा रहा, लेकिन किसको? लिंडुओं को। आज जो आरएसएस के चट्टे हैं ना, उनके बारे में दरियाफ्त किया गया, उनके बारे में तहकीक की गई, उनके प्रोफाइल चेक किए गए। वो लोग इन दो तीन साल में कौन से कौन से ऐसे पोस्ट डाले और उनके करने क्या क्या थे, वो लोग क्या कारोबार करते, किधर वर्क करते, वो लोग किधर ड्यूटी करते, कहाँ पे सोते और क्या चीज़ खाते पीते, ये सारे चीज़ें देखे गए। देख के छापे मार के वो लोगों को पकड़ा गया, पकड़ के वो लोगों को भेजा जा रहा। लेकिन ये लिंडू, ये हरामी नस्ल का, ये संगी आतंकी, ये भगवा आतंकी चुप, यानी अपने दिल को खुश कर लेने के लिए, कुछ अनभक्तों को खुश करने के लिए, अपने चंद व्यूज़ के लिए, चंद उसके लिए एक फेक न्यूज़ चलाया। लेकिन उसको ये ये जान लेना चाहिए कि इनके जीजा है अबू फजल, अबू फजल इनके जीजा है। जीसीसी में अगर से कोई अंगड़ाई भी लिया अगर से लिंडू, और कुछ भी अगर से है तो जो है सो अबू फजल तक वो न्यूज़ पहुंचती। पता है ना, कोई बगैर परमिशन के खुजा नहीं सकता। अल्लाह का बहुत बड़ा करम है, मालिक का बहुत बड़ा एहसान है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का। समझा रहे संगी आतंकी और मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये इस वीडियो को इतना शेयर करो ताकि इस हराम नस्ल के हरामजादे तक पहुंच जाए। और सुन रहे, अरे संगी आतंकी साले, अरे भगवे आतंकी, अरे तेरी जनपद का अंडा तेरी, सुन, तू जब जब मुसलमानों को लेकर या इस्लाम को लेकर ऐसी गलत वीडियोस बनाएगा तब तब ये अबू फैसल तेरे को आके तेरा पर्दा फाश भी करेगा और तेरा तेरे को घिनौनी चेहरे से बेनकाब भी करेगा। जो तू हरकतें करता है सारे पर्दे फाश होंगे तेरे, समझ गया? अरे कुंडम लुल्ली, अरे ईट सुल्ली, अरे क्या समझा रे, बता रे, एक का प्रूफ बता, कोई एक मुसलमान को प्याक करे तो हुए मुसलमान प्याक में ऐसा नहीं करता कि नहीं हुए, लेकिन प्रोटेस्ट के कोई केस में नहीं हुए। मिसाल के तौर पे कुछ भी गलत काम करे, मुखालिफ तल कानून है, जिसका इकामा नहीं है, जो गैर कानूनी तौर से जो रह रहे थे, वैसे लोग जाते हैं, वो लोग को एक ज़माने से पड़े हुए रहते। बल्कि अब ये तक भी खुलने वाला है कुवैत में, जिसके इकामे नहीं है, जो मुखालिफ तल कानून इकामा है, जिसके कफीलें केस लिखा दिए हुए हैं, भागे हुए हैं बोलकर कुवैत के अंदर। अब ये आप लोग दूसरे कंट्रियों का मत लीजिए, पंद्रह अगस्त से पंद्रह अक्टूबर तक, यानी दो महीने के लिए, सिक्सटी डेज के लिए ये चीज़ ओपन हो गई। जिसके भी इकामे नहीं है, जिसके भी कुछ भी प्रॉब्लम्स है, एक चेकात सर अदल में यानी कोर्ट के अंदर जिसके केसेस चल रहे हैं, जो चकों का मसला है, वो क्लियर कराए तक नहीं जा सकते। अब मुखालिफ तल कानून किसी के दो चार दो साल से नहीं है, किसी के दस साल से नहीं है, कोई कफिल के पास से भागे हुए है, जिसका हरूब है, जिसका कज़िया है, कोई इनहाश केस है, तो वो लोग अपने मुल्क को आ सकते, सिर्फ टिकट लेकर आ जा सकते। कौन से भी अपने जहाँ पे रहते हैं वो एरिया पीएस को जाइए, अपना बैग लेकर, वो लोग आसमा भेजते हैं। आसमा बोले तो वहाँ पे सारे आदमियों को रखकर भेज रहे हैं। आसमा जाइए या दौर आज़म को भेजते हैं वो लोग, वहाँ से एयरपोर्ट भेज देते हैं, फिंगर करा कर फिर दोबारा आप लोग अब ये अगरचे अपने आप अगरचे जा रहे हैं, अपने आप अगरचे सुबह रहे तो दोबारा आप लोग कुवैत भी जा सकते हैं। अगरचे पकड़े गए, उनकी मियाद ख़त्म होते हुए ख़त्म होने के बाद तो आप लोग को फिंगर कराएंगे, ऐसा फिंगर होगा वो सारे जीसीसी में आप लोग ख़त्म भी नहीं रख सकते। इसीलिए अपने आप को एक टिकट ले लीजिए, साठ दिनार, सत्तर दिनार, अस्सी दिनार में जो कुछ भी मिलता है ले लेके चले जाइए, आपको भेज देंगे। पंद्रह अगस्त से पंद्रह अक्टूबर तक ये चीज़ लागू होने वाली है, ये चीज़ खुलने वाली है। ये आप लोगों के ए, उसका वो है जो इंतज़ार कर रहे थे वो भाइयों के लिए खुशखबरी है। अरे लेकिन ये लिंडू को तो जो है सो इतना बेलने का मेरा प्रोग्राम था, लेकिन मैं इसको बख्श नहीं रहा हूँ, लेकिन इसको फिर लूँगा। लेकिन इसकी झूठ, इसका फ्रॉड, इसका फेक न्यूज़, ये सारे चीज़ें तो बता दिया। इसको जितना हो सकता मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, अनफॉलो करो और इसके वीडियोस दोबारा मत देखो। ये एक चट्टा है, ये एक लिंडो है, ये एक आरएसएस का वो है, आराम की नस्ल का है इन्हें। इसकी अम्मा कहाँ से कौन से पुक्के से डाली इसको इसको खुद पता नहीं है। पीछे से हगी या सामने से हगी, किधर से भी डाली भी है, लेकिन एक इन्हें अंदर से आ रहा, जैसा हमारे पास वो उन्हें आता था ना, समझ गए होंगे वो लोग, वो कौन बोला तो समझ गए, वैसा आ रहा है इन्हें। यानी इसकी कोई बात पे आप लोग यकीन करने की ज़रूरत नहीं है। और मेरे अजीज़ दोस्तों, जो आप लोग इंतज़ार कर रहे थे एक टाइम से, जो चार साल से ये चीज़ नहीं खुली थी, जो हर दो साल में एक मरतबा खुलती है, जिसके इकामे नहीं है, जो मुल्क जाना चाह रहे हैं जा सकते हैं, फिर दोबारा वापस पलट कर भी जा सकते हैं नई वीज़ा पे। वो चीज़ पंद्रह अगस्त से ओपन हो रही है। आप लोगों के लिए खुशखबरी समझिए, आप लोगों के लिए, आप लोगों की दुआओं का नतीजा समझिए। लेकिन आप लोगों के लिए एक मैसेज है आपके भाई का, नमाज़ों की पाबंदी करो, माँ बाप की खिदमत करो, बड़ों के अहकाम पे अमल करो, बड़ों की इज्जत करो, हर चीज़ में आप लोग कामयाब होने वाले हैं। चलो अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखो। अस्सलाम वालेकुम।